नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel industrial solutions में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो के अंदर हम फ्रेंड्स बात करने वाले हैं types of faults in electrical power system network. Friends, जो हमारा Power System नेटवर्क है, जिसके अंदर हमारा जो प्राइम फैक्टर होता है जनरेटिंग स्टेशन, जहां पे हम पावर को डेवलप करते हैं, वहां से हम पावर को फिर ट्रांसमिट करते हैं टू द लोड सेंटर्स। लेकिन डिफरेंट Faults होते हैं फ्रेंड Power System के अंदर, जिसके कारण हम अपनी पावर को ट्रांसमिट नहीं कर पाते हैं लोड सेंटर्स तक। इन डिफरेंट Faults को हम डिफरेंट वेज में कैरेक्टराइज करते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से फ्रेंड मैं पूरी डिटेल में आपको नॉलेज देने वाला हूं Fault analysis की और डिफरेंट टाइप्स के Faults in Power System. तो चलिए फ्रेंड, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और डायरेक्टली हम वीडियो के ऊपर आते हैं। फ्रेंड, टाइप्स ऑफ फॉल्ट समझने से पहले हम जानते हैं फॉल्ट क्या होता है इलेक्ट्रिकल सिस्टम में। What is fault? तो इसकी डेफिनेशन हम समझते हैं क्या होता है fault. Any abnormal condition of the system that involves the electrical power failure is termed as fault. इसी को हम फॉल्ट कहते हैं। अब इसको हम हिंदी में समझते हैं। एक मैंने सिंपल सा सिंगल लाइन डायग्राम ले लिया है Power System का, जिसमें ये हमारा जनरेटिंग स्टेशन है, ये स्टेप अप ट्रांसफार्मर है, ये आपकी ट्रांसमिशन लाइन है, ये आपका फिर स्टेप डाउन ट्रांसमिशन, अ, ट्रांसफार्मर है, ये आपके बस बार हैं और ये आपका हो गया लोड सेंटर, जहां पे हमें पावर ट्रांसमिट करनी होती है। अब क्या हो रहा है फ्रेंड, फॉल्ट का मतलब क्या है? Abnormal condition of the system, जिसके कारण हम लोड तक पावर को डिलीवर नहीं कर पा रहे हैं। फ्रेंड, अब Faults की अगर हम बात करें तो हो सकता है फ्रेंड फॉल्ट जनरेटिंग स्टेशन पे आया हो। अगर यहाँ भी फॉल्ट होगा तो भी हम पावर डिलीवर नहीं कर पाएंगे लोड तक। क्या पता हमारे बस बार पे फॉल्ट आ गया हो या फिर जो आपका ट्रांसफार्मर है यहाँ फॉल्ट आ गया हो, हो सकता है आपका ट्रांसमिशन लाइन पे फॉल्ट हो। डिफरेंट Faults हो सकते हैं इन सभी सिस्टम में, पूरे Power System नेटवर्क में। लेकिन फ्रेंड एक चीज होती है, जब भी आप Power System के Fault analysis की बात करते हैं तो केवल और केवल हम ट्रांसमिशन लाइन Faults को ही पढ़ते हैं। जो आपके Faults होते हैं ना फ्रेंड ट्रांसमिशन लाइन पे, इन्हीं को हम कैरेक्टराइज करते हैं Power System के अंदर। इसका एक रीजन होता है। क्या रीजन है? जो 90% Faults होते हैं ना वो ट्रांसमिशन लाइन पे होते हैं फ्रेंड। 90% Faults कहाँ होते हैं? ट्रांसमिशन लाइन पे, टीआर लाइन्स पे। और 10% फॉल्ट पूरे Power System नेटवर्क में आते हैं। ऐसा क्यों होता है फ्रेंड? उसका रीजन क्या होता है, जो आपकी ट्रांसमिशन लाइन होती हैं वो आपकी काफ़ी सारे क्लाइमेटिक कंडीशंस के अंदर रहती हैं। क्योंकि जो आप भी जब भी आप जनरेटिंग स्टेशन या फिर जहाँ पे आप पावर को बनाते हैं, जो भी जनरेटिंग स्टेशन होते हैं वो सिटीज़ से बहुत दूर होते हैं, विलेजेस के अंदर होते हैं, जहाँ पे आपको लैंड इजीली मिल जाए। अगर आपका हाइड्रो पावर प्लांट है तो वाटर की सरप्लस, सरप्लस अमाउंट होनी चाहिए, तो ऐसे डैम के पास आपको Power System स्टेशन बनाना पड़ेगा। इसका मतलब क्या होगा फ्रेंड, अब आपको जो रिक्वायरमेंट होती है इलेक्ट्रिसिटी वो सिटीज़ में होती है, फिर आपने गांव में, गांव के पास या सिटीज़ से बहुत दूर आपने पावर तो जनरेट कर ली है, लेकिन उसको क्या करना पड़ेगा, आपको ट्रांसमिट करना पड़ेगा सिटीज़ तक।
तो जो Power System ट्रांसमिट होता है वो होती है ट्रांसमिशन लाइन के थ्रू। अब बहुत ज़्यादा लंबी ट्रांसमिशन लाइन होती है फ्रेंड, उसको क्या झेलना पड़ता है, डिफरेंट क्लाइमेटिक कंडीशंस। हो सकता है आंधी तूफान आ रही हैं, बर्फ़ पड़ रही है, कई बार जो ट्रीज ब्रांच होती हैं वो टूट के Power System की ट्रांसमिशन लाइन के ऊपर गिर जाती हैं, जिसके कारण फॉल्ट आ जाता है। तो 90% फॉल्ट्स हमारी ट्रांसमिशन लाइन पे होते हैं। अगर मैं बात करूँ जनरेटर की, तो ये 24 आवर मेंटेनेंस में होता है, इसमें फॉल्ट आना की बहुत कम चांसेस होती हैं। अगर ओवरलोड होगा तभी जनरेटिंग स्टेशन पे फॉल्ट आता है। ऐसी फ्रेंड ट्रांसफार्मर, इनके लिए भी हमारे काफ़ी सारे प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स होते हैं। लेकिन अगर मैं बात करूँ ट्रांसमिशन लाइन की, तो यहाँ पे प्रोटेक्शंस हम प्रोवाइड तो करते हैं, लेकिन उनको फॉलो करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। इसलिए जो ज़्यादा फॉल्ट्स आते हैं आपके ट्रांसमिशन लाइन पे आते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपका क्लियर हो जाना चाहिए, जब भी हम Power System के अंदर या इलेक्ट्रिकल Power System के अंदर फॉल्ट की बात करते हैं, Fault analysis की बात करते हैं, तो जो फॉल्ट्स हम कैरेक्टराइज करते हैं वो ट्रांसमिशन लाइन के फॉल्ट्स होते हैं। अब हम देखते हैं friend types of faults in power system, जो हमारी वीडियो का आज कॉन्सेप्ट या फिर टॉपिक था। दो टाइप्स के फॉल्ट्स होते हैं Power System के अंदर। एक होता है short circuit fault, short circuit fault, दूसरा होता है open circuit fault, circuit fault. अब अगर इसको भी फर्दर कैरेक्टराइज करें फ्रेंड, जो शॉर्ट सर्किट फॉल्ट है ये भी दो टाइप्स में होता है, इसको भी हम दो टाइप्स में कैरेक्टराइज करते हैं। एक होता है आपका symmetrical fault, S Y M M E T R I C L, symmetrical fault. दूसरा होता है unsymmetrical fault, fault M unsymmetrical fault को फ्रेंड अनबैलेंस फॉल्ट भी बोलते हैं, अनबैलेंस फॉल्ट, इसको हम बोलते हैं बैलेंस फॉल्ट। अभी पूरा समझा दूँगा कि बैलेंस क्या होता है या फिर अनबैलेंस क्या होता है, सारा आपका क्लियर हो जाएगा। फ्रेंड बैलेंस या फिर Symmetrical Fault या फिर अनबैलेंस या फिर Unsymmetrical Fault को समझने के लिए हम एक टर्मिनोलॉजी का यूज करते हैं, that is pre fault condition, pre fault system बोल लीजिए आप। एक होता है आफ्टर फॉल्ट सिस्टम, फॉल्ट होने के बाद की कंडीशन। अगर मैं Symmetrical की बात करूँ फ्रेंड, फॉल्ट से पहले जो भी आपका ट्रांसमिशन लाइन का वोल्टेज है तीनों फेज में या करंट है वो आपका बैलेंस रहता है। लेकिन Symmetrical Fault के अंदर फ्रेंड जब भी आपका फॉल्ट हो जाता है, फॉल्ट होने के बाद भी आपका वोल्टेज और करंट तीनों फेज के रेस्पेक्ट में सेम ही रहता है। वहीं मैं अगर Unsymmetrical Fault की बात करूँ तो बिफोर फॉल्ट तो बैलेंस रहेगा, लेकिन फॉल्ट होने के बाद आफ्टर फॉल्ट में वोल्टेज और करंट हर एक ट्रांसमिशन लाइन में डिफरेंट हो जाता है, अनबैलेंस हो जाता है वो, जिसके कारण हम क्या बोलते हैं, Unsymmetrical fault को अनबैलेंस सिस्टम बोलते हैं। अब हम टाइप्स ऑफ फॉल्ट देखते हैं फ्रेंड, कौन कौन से होते हैं सिमेट्रिकल के अंदर और कौन कौन से होते हैं अनसिमेट्रिकल के अंदर। Symmetrical Faults होते हैं फ्रेंड, ये होता है एल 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 फॉल्ट या फिर एल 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 जी फॉल्ट। अभी समझाऊंगा ये एल एल और जी क्या है। वहीं अगर अनसिमेट्रिकल की बात करें तो ये होता है L G fault, double L fault या फिर triple L G fault, sorry double L G fault. Friend अब क्या हो रहा है, ये होता है ट्रिपल लाइन फॉल्ट, ये होता है triple line with ground fault. चलिए इनके डायग्राम समझते हैं। अब इसमें क्या हो रहा है फ्रेंड, एल एल फॉल्ट मतलब ये तीनों जो ट्रांसमिशन लाइन है आर वाई बी फेस है, इन तीनों में फॉल्ट कंडीशन आ गई है। और इसमें क्या होता है, तीनों में fault with respect to ground. तो फ्रेंड ये ट्रिपल एल फॉल्ट है और ये triple L to ground fault है। मतलब अगर कोई फॉल्ट नहीं होता फ्रेंड, तो ये ट्रांसमिशन लाइन अगर ऐसे होती, कोई फॉल्ट नहीं है, तो प्री फॉल्ट में आर वाई बी तीनों फेस में वोल्टेज करंट सेम रहेगा। लेकिन इसमें क्या हो रहा है, तीनों लाइन में फॉल्ट हो चुका है। जब तीनों लाइट लाइन्स में फॉल्ट हो चुका है आर वाई बी में, फिर मतलब क्या होगा, जो वोल्टेज और करंट है तीनों का ही सेम रहेगा, इफेक्ट तो हो जाएगा लेकिन वो उसकी जो सेम रहेगा, इसीलिए हम इसको बैलेंस फॉल्ट कहते हैं। अगर मैं इसकी बात करूं, इसमें भी तीनों लाइन फॉल्ट हो रही हैं, लेकिन तीनों लाइन ग्राउंड के साथ भी टच हो चुकी हैं, तीनों लाइन शॉर्ट हो चुकी हैं, टूट के वो ग्राउंड से टच हो गई हैं। तो इस कंडीशन में भी जो आपका वोल्टेज और करंट का रेशियो है वो सेम ही रहेगा तीनों, तीनों उसमें फेज में, इसलिए हम इसको बैलेंस फॉल्ट बोलते हैं। वहीं अगर मैं बात करूं एल जी फॉल्ट, तो एल जी फॉल्ट कैसा होगा फ्रेंड, ये हमारी तीन ट्रांसमिशन लाइन हो गई, कोई लाइन ग्राउंड से टच हो गई है, इसे हम बोलते हैं एल जी फॉल्ट। अगर मैं डबल एल फॉल्ट की बात करूं तो ये आपकी ट्रांसमिशन लाइन है, आपस में दो लाइन टच हो चुकी हैं। मान लीजिए आर वाई बी है तो वाई बी आपस में टच हो गया है, इसे हम बोलेंगे एल एल फॉल्ट। अगर मैं double L to ground fault की बात करूं, ये तीनों ट्रांसमिशन लाइन है हमारी आर वाई बी, इसमें क्या होगा, इस कंडीशन में जो दो लाइन ग्राउंड के साथ टच हो गई है, तो क्या हो रहा है फ्रेंड, एल जी फॉल्ट में ये लाइन ग्राउंड के साथ टच हो रही है, इसका मतलब जो इसका वोल्टेज और करंट इन दोनों फेज के रिस्पेक्ट में डिफरेंट हो जाएगा। इसीलिए आफ्टर फॉल्ट कंडीशन में, बिफोर फॉल्ट में तो बैलेंस है, आफ्टर फॉल्ट कंडीशन में अनबैलेंस हो जाएगा। इसकी देखें अगर दोनों डबल लाइन फॉल्ट का, इसका भी फ्रेंड वोल्टेज और करंट ऊपर वाले फेज से डिफरेंट हो जाएगा, ये भी अनबैलेंस की कंडीशन में आ जाएगा। इसीलिए जो हमारे Symmetrical Faults होते हैं वो एल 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 और L L L G triple line to ground fault, और Unsymmetrical Faults होते हैं हमारे एल जी, एल एल और double line to ground fault. इनको हम अनसिमेट्रिकल क्यों बोलते हैं, बिकॉज बिफोर फॉल्ट, प्री फॉल्ट और आफ्टर फॉल्ट कंडीशंस में जो हमारा वोल्टेज और करंट होता है वो डिफरेंट हो जाता है।
फ्रेंड, इस वीडियो में केवल हम शॉर्ट सर्किट फॉल्ट की बात करेंगे। अगली वीडियो में मैं फिर, फिर से बनाऊंगा जिसमें हम बात करेंगे ओपन सर्किट Faults की, types of open circuit faults in power system. जब तक ले फ्रेंड, अगर आपको वीडियो अच्छी हो तो लाइक कीजिए, और आपका कोई भी कमेंट है या कोई डाउट आता है आपको इस वीडियो के रिलेटेड या Power System Fault analysis के रिलेटेड, तो कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइए, मैं आपका डाउट दूर करने की पूरी कोशिश करूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए फ्रेंड्स, चाहे वीडियो शेयर कीजिए, and please don't forget to subscribe my channel. Thank you.